हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ smita और मैं आज बनाने वाली हूँ फरा की रेसिपी। तो इसके लिए हमने यहाँ पर पका हुआ चावल लिया है। अब हम इसमें एक कप के करीब चावल का आटा मिक्स करेंगे। आप आटा कम या ज़्यादा ले सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो देखिए, मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है। तो चलिए अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका एक डो तैयार कर लेते हैं। तो देखिए, मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। हमें इसे ज़्यादा टाइट भी नहीं गूँथना है और ना ही ज़्यादा गीला रखना है, तभी फरा अच्छा बनेगा। तो देखिए, हमने इसका डो तैयार कर लिया है। तो चलिए अब फरा बनाना स्टार्ट करते हैं। फरा बनाने के लिए हम छोटा-छोटा लोई ले लेंगे और दोनों हाथों की मदद से लंबे साइज में इसे बना लेंगे। तो देखिए मैं किस तरह से बना रही हूँ, आपको भी ऐसे ही बनाना है। और देखिए मैंने सारा फरा बनाकर तैयार कर लिया है। और देखिए मैंने इसे थोड़े लंबे साइज में बनाया है, देख सकते हैं आप। आप इसे गोल भी बना सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे उबाल लेते हैं। इसके लिए हम गैस पर थोड़ा सा कढ़ाई में पानी रख देते हैं ताकि पानी अच्छे से गर्म हो जाए। और देखिए हमने कढ़ाई में पानी गर्म करके सभी फरा को इसमें डाल दिया है। अब हम सभी फरा को पानी में अच्छे से डुबा देंगे चम्मच की सहायता से, ताकि सभी अच्छे से उबल जाए। आप जब भी फरा बनाएं, फरा उबालते टाइम एक बात ज़रूर ध्यान में रखें, फरा को हमेशा गर्म पानी में ही डालें, ठंडे पानी में बिल्कुल भी ना डालें, नहीं तो फरा टूट जाएगा। तो चलिए अब इसे ढक्कन से ढक देते हैं और ढक कर इसे पकने देते हैं। और देखिए इसमें एक मिनट में अच्छे से उबाल आ गया है। अब हम इसे तब तक उबालेंगे जब तक कि इसका पानी आधा ना हो जाए। इसे चम्मच से एक बार अच्छे से चला लेते हैं ताकि सभी तरफ अच्छे से उबल जाए। और देखिए इसका पानी एकदम आधा हो चुका है और फरा हमारा अच्छे से उबल गया है। तो चलिए अब हम फरा को दूसरे प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम सारे फरा को निकाल लेंगे। और देखिए हमने सभी फरा को निकाल लिया है। और देखिए फरा को निकालने के बाद बस इतना ही पानी बचा है। तो चलिए अब फरा की तड़का लगाने की तैयारी करते हैं। तो देखिए मैंने फरा को तड़का लगाने के लिए यहाँ पर थोड़ा सा करी पत्ता लिया है, दो मैंने हरी मिर्च ली है और एक मैंने सूखी लाल मिर्च ली है। और देखिए मैंने तड़का लगाने के लिए गैस पर ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। तो ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें एक टीस्पून के करीब सरसों डाल देंगे। सरसों हमारा अच्छे से फूट चुका है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा।
अब हम इसमें इन सभी को भी डाल देंगे और जब ये सभी अच्छे से फ्राई हो जाए उसके बाद हम इसमें फरा को भी डाल देंगे। और देखिए मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा करके फरा को भी डाल रही हूँ। तो देखिए मैंने कढ़ाई में सभी फरा को डाल दिया है। तो चलिए अब हम इसे चम्मच से चला लेते हैं ताकि सभी अच्छे से मिक्स हो जाए।
और देखिए सभी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसे हाई फ्लेम में बिना ढके अच्छे से फ्राई होने देंगे। और देखिए फरा हल्का सा फ्राई हो गया है। अब हम इसे चम्मच से एक बार अच्छे से चला लेंगे ताकि ऊपर का फरा भी अच्छे से फ्राई हो जाए। और इसी तरह से हम इसे दो से तीन मिनट फिर से फ्राई होने देंगे।
तो देखिए फरा हमारा पूरी तरह से फ्राई हो चुका है और देखिए देखने में कितना बढ़िया लग रहा है। तो चलिए अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसमें हरी धनिया के पत्ती ऐड कर देते हैं। और देखिए ये हरी धनिया के पत्ती ऐड करने के बाद और भी बढ़िया लग रहा है।
और देखिए फरा को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। फरा खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। आप इसे घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि मेरी आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.